अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। बच्चों, आज हम इंट्रोडक्शन ऑफ हिंदी के मात्राएँ सीखने वाले हैं। बच्चों, स्वर के अक्षरों से हिंदी के मात्राएँ बनते हैं। आ की कोई मात्रा नहीं रहती। आ की मात्रा एक डंडा या एक स्टैंडिंग लाइन। ये ई की मात्रा है, छोटी ई की मात्रा अक्षर के पहले लगाई जाती है। ठीक है, छोटी ई की मात्रा। ये बड़ी ई की मात्रा है, ये अक्षर के बाद लगाई जाती है। बड़ी ई की मात्रा। छोटी ऊ की मात्रा है, ये ऊ की मात्रा है। छोटी ऊ की मात्रा अक्षर के नीचे लगाई जाती है। ये बड़ी ऊ की मात्रा है, बड़ी ऊ की मात्रा भी अक्षर के नीचे लगाई जाती है। यह ऐसी होती है। ये री की मात्रा है, ये ऐसी होती है, इंग्लिश के सी लेटर जैसी होती है। इसे भी अक्षर के नीचे लगाई जाती है। ए ए की मात्रा है, अक्षर के ऊपर एक फ्लैग। ये आई की मात्रा है, अक्षर के ऊपर दो फ्लैग्स रहेंगे। ए ओ की मात्रा है, ओ की मात्रा अक्षर के बराबर एक स्टैंडिंग लाइन, उसके ऊपर एक फ्लैग। ये औ की मात्रा है, औ की मात्रा अक्षर के बराबर एक स्टैंडिंग लाइन और उसके ऊपर दो फ्लैग्स। ये अम की मात्रा है, अक्षर के ऊपर एक डॉट या बिंदु कह सकते हैं। आहा की मात्रा है ये। देखिए बच्चों, अक्षर के बराबर में दो बिंदु लगाई जाती है। अब हम लोग अपनी किताब में ऐसे लिखेंगे। देखिए बच्चों, मात्राएं। आ की मात्रा, आ की मात्रा कुछ भी नहीं रहती, ठीक है। दूसरा है आ की मात्रा, आ ऐसा खींच के पढ़ना है। आ की मात्रा ऐसी रहती है, एक स्टैंडिंग लाइन कह सकते हैं। ये ई की मात्रा है, छोटी ई की मात्रा अक्षर के पहले लगाई जाती है, ठीक है बच्चों।
ये बड़ी ई है। बड़ी ई की मात्रा अक्षर के बाद लगाई जाती है। ठीक है बच्चों, देखिए ये अक्षर है ऊ। ऊ की मात्रा ऐसे रहती है, ये अक्षर के नीचे लगाई जाती है। ये बड़ी ऊ की मात्रा है, ये ये भी अक्षर के नीचे लगाई जाती है। ये री की मात्रा है। देखिए बच्चों, ये इंग्लिश के सी लेटर जैसी होती है। ये ए की मात्रा देखिए बच्चों, ऐसे होती है, अक्षर के ऊपर एक फ्लैग है। आई की मात्रा, आई की मात्रा देखिए बच्चों ऐसी होती है, अक्षर के ऊपर टू फ्लैग्स होते हैं। ठीक है, ये ओ की मात्रा है, अक्षर के बराबर एक स्टैंडिंग लाइन, उसके ऊपर एक फ्लैग। ये औ की मात्रा है, औ की मात्रा भी एक स्टैंडिंग लाइन, उसके ऊपर दो फ्लैग्स। ठीक है, ये अम की मात्रा है। देखिए बच्चों, अक्षर के ऊपर एक बिंदु। ये आहा की मात्रा अक्षर के बराबर में दो बिंदु लगाई जाती है। इन मात्राओं को अच्छे से नीट हैंडराइटिंग में अपनी किताब में एक बार लिखिए। धन्यवाद।